हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरी चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 2019 की Tamil language action drama film 100 का, जिसको लिखा और डायरेक्ट किया है सैम एंटन ने। फिल्म के लीड रोल में देखने को मिलेंगे Atharvaa और hansika motwani। कहानी की बात करें तो एक यंग और एम्बिशियस पुलिस ऑफिसर जिसको एक ऑनेस्ट और सख्त पुलिस ऑफिसर बनना है, और उसके बाद उसकी पोस्टिंग पुलिस कंट्रोल रूम में हो जाती है और वहीं से फिल्म पूरी तरह से टर्न लेती है। वहां पे एक मिस्टीरियस केस देखने को मिलेगा जिसमें एक लड़की का किडनैप किया हुआ रहता है और उसी केस के थ्रू फिल्म पूरी तरह से बदल जाती है। वहां पे जो ट्विस्ट और टर्न्स आते हैं, जो सभी चीजें, किस तरह से वो लड़की को बचाता है, इन सभी रैकेट के पीछे कौन है, इसके अलावा फिल्म में और भी कई एंगल दिखाए गए हैं, वो सभी चीजों को अच्छी तरह से स्टोरी में डाला हुआ है। फिल्म के राइटर डायरेक्टर यानी कि सैम एंटन, जिन्होंने एक एम्बिशियस स्कोप वाली फिल्म बनाई हुई है। स्टोरी अच्छी थी जिसमें सभी चीजों को ऐड किया हुआ था, लेकिन फिल्म की कहानी कहीं जगह पे ज्यादा खींच दी हो ऐसा लगता है। फिल्म में जिस तरह से हीरो का कैरेक्टर दिखाया हुआ है, जिस तरह से विलन का कैरेक्टर दिखाया हुआ है, वो सभी चीजें कन्विंसिंग थी। इसके अलावा सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो वो बढ़िया थी। बैकग्राउंड म्यूजिक की बात करें तो कई सीन में बैकग्राउंड म्यूजिक काफी ज्यादा लाउड हो रहा था। म्यूजिक अच्छा था लेकिन फिल्म के सीन को दबा रहा था। डायरेक्टर ने फिल्म का फर्स्ट हाफ लीड कैरेक्टर यानी कि सत्या, जिसका रोल प्ले कर रहे हैं Atharvaa, उसका जो एक ऑनेस्ट और सख्त पुलिस ऑफिसर बनने का सपना है, उसके लिए उस कैरेक्टर के साथ जिस तरह से स्टेप बाय स्टेप सभी चीजें दिखाई हुए, सत्या सभी लोगों से इंटरेक्ट करता है और उसके बाद उनके केस सोल्व करता है, उनके इश्यू सोल्व करता है, वो सभी चीजें स्टोरी में अच्छी तरह से इंसर्ट करके स्टोरी को आगे बढ़ाने की कोशिश की हुई है। ये सभी चीजें फर्स्ट हाफ में देखने को मिलती है। उसके बाद फिल्म का सेकंड हाफ, फर्स्ट हाफ के मुकाबले फिल्म का सेकंड हाफ आपको काफी ज्यादा एंगेजिंग नजर आएगा, जहां पे हीरो और विलन के बीच के जो तकरार दिखाई हुई है वो काफी शानदार वे में क्रिएट की हुई है। फिल्म में कुछ ऐसे बेहतरीन इंटरेस्टिंग सीन देखने को मिल जाएंगे जिसको काफी बढ़िया वे में लिखा हुआ है। इसके अलावा परफॉर्मेंस की बात करें तो Atharvaa, जिन्होंने पुलिस ऑफिसर का किरदार काफी इंप्रेसिव वे में निभाया हुआ है। योगी बाबू जो अपने वन लाइनर्स के साथ काफी बढ़िया तरीके से हमें हंसाने में कामयाब रहते हैं। Radha Ravi जो सीनियर ऑफिसर का किरदार निभाते हुए नजर आते हैं और वो अपने रोल में काफी बेहतरीन लग रहे थे। hansika motwani जो फिल्म की लीड एक्ट्रेस थी, लेकिन उनका रोल काफी छोटा था, वो उस रोल में कुछ बेहतरीन करके दिखा पाए, उतनी बढ़िया तरीके से उस रोल को लिखा हुआ नहीं था। फिल्म के एक्शन सीक्वेंस की बात करें तो वो ओके नजर आ रहे थे, उतने बेहतरीन भी नहीं थे ना तो उतने बुरे थे। इसके अलावा फिल्म में जिस तरह से सब प्लॉट दिखाए हुए, जिसमें आपको वुमन ट्रैफिकिंग, पेरेंटिंग, जिस तरह से ड्रग्स का यूज दिखाया हुआ है, वो सभी चीज़ों को फिल्म की कहानी में बढ़िया तरीके से अटैच किया हुआ था। लेकिन ये सभी चीज़ें और भी बेहतरीन वे में हमारे सामने पेश हो पाती अगर फिल्म का स्क्रीन प्ले टाइट रखा हुआ रहता। अगर फिल्म का स्क्रीन प्ले टाइट और क्रिस्प रखते तो फिल्म में और मदद मिल पाती, फिल्म के इमोशंस हमें बेहतरीन तरीके से कनेक्ट कर पाते। तो मैं 2019 की Tamil language action drama film 100 को सेवन आउट ऑफ टेन की रेटिंग देता हूँ। कुल मिला के बात करें तो ये एक decent cop action thriller film है, लेकिन फिल्म का स्क्रीन प्ले आपको ज़रूर इग्नोर करना पड़ेगा। बाकी सभी एस्पेक्ट आपको ज़रूर पसंद आएंगे, कुछ एवरेज थे, कुछ काफ़ी बेहतरीन थे। तो गाइज आप इस फिल्म को ज़रूर देख सकते हो। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवी के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज़ की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.